दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसके इस्तेमाल से आपके बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होने लगती है। साथ ही साथ अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं और आपके बालों में हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो इस मैजिकल नुस्खे को यूज़ करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अगर आपके बालों में रूसी है यानी डेंड्रफ है या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी रूखे सूखे हो चुके हैं तो ये लिक्विड आपके बालों को बहुत तेज़ी से सॉफ्ट सिल्की बनाएगा, शाइनी बनाएगा। साथ ही साथ ये एक नेचुरल कंडीशनर का काम भी करता है। लेकिन आपको इस रेमेडी को किस तरीके से लगाना है जिससे इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आपके बालों में आए, तो इसके लिए आपको वीडियो एंड तक ज़रूर देखनी होगी, क्योंकि वीडियो के एंड में मैंने इसके बारे में बताया है। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस वाइट लिक्विड को बनाने के लिए आपको ज़रूरत होगी सबसे पहले सोयाबीन की। सोयाबीन में हाई क्वांटिटी में प्रोटीन पाया जाता है, साथ ही हमारे बालों की ग्रोथ करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि बालों की ग्रोथ प्रोटीन से बहुत जल्दी होती है। यहाँ आपको लगभग 50 ग्राम सोयाबीन लेनी होगी। यहाँ पे मैंने आधा कटोरी सोयाबीन का इस्तेमाल किया है। आप लेंथ के हिसाब से सोयाबीन की मात्रा को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। सोयाबीन में पाया जाता है फाइटोकेमिकल्स और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो हमारे बालों की हेल्दी ग्रोथ करते हैं। सोयाबीन में भर भर के होता है विटामिन ई जो हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ही तेज़ी से लंबा कर देता है, साथ ही हमारे बालों की कलर को प्रिजर्व करता है और सनरेज से भी प्रोटेक्ट करता है। तो अब हमें इस सोयाबीन को भिगा लेना होगा। लगभग रात भर के लिए मैं इसको पानी में भिगा लूँगी और भिगाने के बाद हमारी जो सोयाबीन है वो थोड़ी बड़ी हो जाती है, ये राजमा बीन्स की तरह ही फूल जाती है। अगर आप डाइटिंग करते हैं तो सोयाबीन के पानी को ज़रूर पिएं। इसमें हाई प्रोटीन होता है जो हमारी स्किन को भी हेल्दी रखता है, साथ ही हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अब आपको ज़रूरत होगी ग्राइंडर जार की और यहाँ पे पानी के साथ ही हमें इन सोयाबीन को इसमें डालकर ग्राइंड कर लेना है। इसको ग्राइंड करने से आपके यहाँ पे अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैंने इसको ग्राइंड कर लिया, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पेस्ट इसका बिल्कुल वाइट हो चुका है। तो यहाँ पे हमें इस पेस्ट की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ हमें ज़रूरत है सोयाबीन मिल्क की। तो इसको मिल्क निकालने के लिए हमें यहाँ पर एक स्टेनर की ज़रूरत होगी, कटोरी की ज़रूरत होगी। तो हम यहाँ पर स्टेनर और कटोरी की हेल्प से यहाँ पे अपना सोया मिल्क बनाकर तैयार कर लेते हैं। इस पेस्ट को आप छान लीजिए और छानने के बाद आपका सोया मिल्क बनके तैयार हो जाता है। अगर आप भी चाहते हैं ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस देखना तो मेरे चैनल को अभी के अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए जिससे आप देख सकते हैं मेरी ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस सबसे पहले। साथ ही आप अपने अच्छे रिजल्ट्स और डाउट मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और साथ ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर करें। तो यहाँ हमने इस पेस्ट को छान लिया है और हमारा सोया मिल्क बनके तैयार हो चुका है।
यहाँ हमारा सोया मिल्क में बहुत सारे फैटी एसिड्स, मिनरल्स, विटामिन्स हैं जो हमारे बालों की hair growth को डबल ट्रिपल करने वाले हैं। अब इसके साथ साथ हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी होगी जिससे इसकी जो क्वालिटी है वो और भी ज़्यादा इम्प्रूव और ट्रिपल हो जाए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत होगी लेमन की, जो हमारे बालों की शाइन को बढ़ाता है और हमारे हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करता है। लेमन में विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे बालों की hair growth को तो बढ़ाता ही है, साथ ही हमारे बालों को सन टैनिंग से भी दूर रखता है। अब आपको इसको अच्छे से मिला लेना होगा। इसके इस्तेमाल से आपके बालों के ऊपर एक लेयर बन जाती है जिससे आपकी जो बाल होते हैं उनका कलर फेड नहीं होता है। अब हम इसमें इस्तेमाल करेंगे एक ऐसा ऑयल जो हमारे बालों की hair growth के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, वो है अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल आपके बालों की hair growth को तो ट्रिपल करता ही है, साथ ही साथ अगर आपके बालों में रूसी है तो उसको भी ख़त्म कर देता है और सारे ऑयल से अच्छा हमारा कैस्टर ऑयल माना जाता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो ये न्यू hair growth भी करता है, साथ ही आपके जो ओल्ड हेयर होंगे उनको भी स्ट्रॉन्ग बना देता है। तो अब हम देख लेते हैं हमें इसको कैसे इस्तेमाल करना है। अगर आप इसको रात में लगा के सोएंगे तो और भी बेहतर होगा। उसके बाद आप कोई भी पॉलीथीन को अपने हेयर्स पर रैप कर सकते हैं, या फिर आप अगर इसको सुबह लगाएं तो दो घंटे के गैप में लगाएं, उसके बाद अपने सिर को धो लीजिए। सोया मिल्क का इस्तेमाल आपको अपनी हेयर्स की लेंथ पर, हेयर फॉलिकल्स पर करना है, जिससे आपके हेयर फॉलिकल्स की जड़ें मजबूत होंगी। साथ ही आपकी हेयर लेंथ पर लगाएंगे तो उनकी भी शाइनीनेस और thickness बढ़ जाएगी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी आज की वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही बेल आइकन अगर आपने अभी तक नहीं प्रेस किया है तो वो भी प्रेस कर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलती हूँ मैं आपसे ऐसे ही किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।